हेलो फ्रेंड्स मोटिवेशनल कुकिंग में आज आपके लिए लेकर आईउं पनीर भूजी बनाने की बहुत ही आसान सी रेसिपी जिसे फॉलो करके आप बना सकते हैं बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल पनीर भूजी वो भी कुछ ही मिंटों में इसके लिए हमें इन बाट लिया है बारीक बारीक बस गैस जलाईए पैन चड़ाईए और उसमें डाल दीजे दो टेविल स्पून ओईल गर्म हो जाने पर डाल दीजे जीरा और हींग जीरा हींग जब आपका अच्छी तरह से चटक जाए तब डाल लीजे अपनी चौप की हुई प्याज ध्य एक मिनट ही भूनेंगे हम शिमला मिर्च को इसके साथ भी प्याज भून जाएगी और शिमला मिर्च कुक हो जाएगी शिमला मिर्च और प्याज अच्छी तरह से गल जाए तो डाल देंगे स्वात के अनुसार नमक वो भी इसी टाइम पर नमक को मिक्स कर लीजे और अभी डाल दीजे, अपना कटा हुआ टमाटर और हरी मिर्च, बस ये 3-4 सबजियां डाल कर और पनीर को इसमें ग्रेट करके हम तयार कर लेंगे, अपनी बढ़ी आसी पनीर, भुजी और इसका कुकिंग टाइम है, बहुत ही कम, इसमें जाएंगे बेसिक से मसाले, वो भी थोड़ी मातरा में हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, रैगुलर सबजी से कम मसाले इसमें डालिए, मसालो को भी अपनी पकी हुई सबजी के साथ, मिक्स कर लीजे, और बस अब कद्दू कस कर लीज़े, अपने पनीर को, 500 ग्राम पनीर को मैंने इसमें कर लेना है पनीर डालने के बाद सारी सबजियों के साथ केवल मिक्स करना है वनना पनीर ओवर कुक्ड हो जाएगा और थोड़ा सच्यूई भी हो जाएगा इसी टाइम पर डाल लीजे एक चम्मस टमाटर सौस और इसे भी मिक्स कर लीजे अपनी इस सबजी में आप एक बार इस तरीके से बना कर देखिए और आपके बच्चे बार वार आपसे डिमांड करेंगे कि टिफिन रेसिपी में उन्हें पनीर भुजी दी जाए अब इसे गार्निश कर लीजे बिल्कुल फ्रेश हरी धनिया पत्ती के साथ बस तयार है आपकी बहुत ही बढ़िया डिलिशि कर सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो शेयर कीजिए वाटसेप पर अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ बने रही है मेरे साथ थैंक्यू वेरी मच फॉर वाचिंग